अशोक गहलोत राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के साथ ही प्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री बने हैं। उन्हें राजनीति का जादूगर कहा जाता है। तीन मई उन्नीस सौ इक्यावन को राजस्थान के जोधपुर में मशहूर जादूगर लक्ष्मण सिंह गहलोत के घर जन्मे अशोक सियासत में कई दफा सियासी जादू दिखाते रहे हैं। जादुई चालों की ही then है कि वह इस बार तीसरी बार राजस्थान के मुख्यमंत्री बने हैं। पिछले चार दशक के लंबे राजनीतिक करियर में माली समाज से आने वाले अशोक गहलोत ने उतार चढ़ाव दोनों देखे हैं। विज्ञान और कानून से ग्रेजुएशन के बाद अर्थशास्त्र से एमए की पढ़ाई करने वाले अशोक गहलोत की गिनती लो प्रोफ़ाइल नेताओं में होती है। तड़क भड़क से दूर, मगर राजनीतिक समर्थकों की फौज से घिरे रहने वाले अशोक गहलोत के बारे में कहा जाता है कि वह 24 घंटे अपने कार्यकर्ताओं के लिए उपलब्ध रहते हैं। 27 नवंबर 1977 को सुनीता से शादी रचाने के बाद गहलोत की दो संतान हैं। अशोक गहलोत कांग्रेस के ऐसे नेता हैं जिन्होंने तीन तीन प्रधानमंत्रियों के मंत्रिमंडल में काम किया। इंदिरा गांधी, राजीव गांधी और नरसिम्हा राव के मंत्रिमंडल में शामिल रहे। सादगी पसंद गहलोत के करीबी बताते हैं कि चुनाव प्रचार के दौरान अपनी गाड़ी में वह पार्ले जी बिस्कुट रखते हैं तो कहीं भी सड़क पर उतरकर चाय पानी करने के बहाने जनता की नब्ज भांपने की कला का बखूबी इस्तेमाल करते हैं। अशोक क्राइसिस मैनेजमेंट में माहिर माने जाते हैं। कई दफा संगठन की मजबूती के लिए राहुल गांधी को सलाह भी देते हैं। यही वजह है कि इसी साल अप्रैल में उन्हें कांग्रेस का महासचिव बनाकर राहुल गांधी ने अपनी टीम में शामिल किया। अशोक गहलोत की गंभीरता को राहुल गांधी काफ़ी पसंद करते हैं। अशोक गहलोत राजस्थान में कांग्रेस के संगठन पर मज़बूत पकड़ रखते हैं। कांग्रेस की छात्र इकाई एनएसयूआई के यूथ कांग्रेस और सेवा दल से होकर कांग्रेस की मुख्यधारा की राजनीति करते हुए गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री की कुर्सी तक पहुँचे। अशोक गहलोत राजस्थान के पुराने खिलाड़ी माने जाते हैं। अशोक गहलोत देश के उन नेताओं में शुमार हैं जिन्होंने चार दशक की लंबी राजनीति में भी अपनी छवि को किसी गहरे दाग धब्बे से बचाकर रखने में सफलता पाई है। किसी बड़े विवाद में गहलोत का नाम नहीं आया, नपे तुले शब्दों में बात रखने के लिए वे जाने जाते हैं। EMSTV के लिए आकाश सोनी की रिपोर्ट।